नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें बेसिक से लेकर एडवांस astrology तक हम लोग पढ़ रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे कि वृष लगन वाले जो मनुष्य होते हैं, जातक होते हैं, उनमें क्या क्या गुण होते हैं। उनके जो वृष लगन के जातक होते हैं, जिनकी राशि वृष लगन होती है या वृष लगन का लगन वृष होता है, उनके गुण क्या क्या होते हैं, तो आज हम वो देखेंगे। तो मैं प्रेजेंटेशन आपके सामने लगा देता हूँ। देखिए, वृषभ लगन जो है ये सेकंड नंबर राशि है। जैसे आपको राशि बताई है मेष वृष मिथुन करके, तो मैंने बताया था कि आपको नंबर जरूर राशि का याद रखना है आपको, कि जब हम वृष राशि दो नंबर की बात करेंगे तो हमेशा हम वृषभ राशि की बात करेंगे। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ाया है, आप पिछली वीडियोज में देख सकते हैं। तो वृषभ राशि का जो स्वामी होता है वो शुक्र होता है, ये भी पहले पढ़ा चुके हैं। वृषभ राशि का स्वामी शुक्र होता है। सिंबल क्या होता है इसका? एक बैल की तरह होता है, सांड की तरह सिंबल होता है। जैसे बताया था कि राशियां हमेशा एक तारों के समूह के समान हैं। बारह ब्रह्मांड, ब्रह्मांड को बारह भागों में डिवाइड किया गया है, बारह तारों के समूह हैं, तो उनमें से जो बैल की तरह लगता है वो वृषभ राशि कहलाता है। आइडियल मैच साइन, मतलब इसके अंदर यह है कि जिन लोगों से इनकी अच्छी बनती है वो कन्या लगन वाले या मकर लगन वाले या कर्क लगन वाले या वृश्चिक लगन वाले या मीन लगन वाले जो लोग होते हैं उनसे अच्छी बनती है। लकी परफ्यूम उनका स्टोरेक्स के नाम से एक परफ्यूम आता है, आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। स्टोरेक्स, स्टोरेक्स के नाम से एक परफ्यूम आता है, वो इनके लिए लकी परफ्यूम होता है। लकी नंबर दो आठ सात नौ, दो आठ सात नौ, ये इनके लिए लकी नंबर होते हैं। लकी डेज इनके लिए फ्राइडे, वेडनेसडे, सैटरडे, मंडे, ये इनके लिए बहुत लकी डेज होते हैं, चार दिन। लेकिन पार्टनर से गेन होने के लिए बृहस्पतिवार भी बहुत अच्छा समय होता है, गेन थ्रू पार्टनर। थर्सडे का समय भी, थर्सडे का दिन भी बहुत अच्छा रहता है पार्टनर से कुछ प्राप्त करने के लिए। लकी जेम्स जो इनके लकी वो होते हैं वो डायमंड होते हैं, सफायर होते हैं, एमरल्ड होते हैं। In gold in third finger, right hand की थर्ड फिंगर में पहने जाते हैं। हीरा है, सफायर है, एमरल्ड है, तो ये इनके लकी जेम है। कलर कौन से है लकी? पिंक है, ग्रीन है, ब्लू है, व्हाइट है। रेड को बोला है कि अवॉइड कीजिए, कि रेड कलर ना पहने, पिंक पहन लीजिए, ग्रीन पहन लीजिए, ब्लू पहन लीजिए, व्हाइट पहन लीजिए, रेड को अवॉइड करें। और जिस दिन व्रत रख सकते हैं, अगर शुक्र ग्रह आपकी कुंडली के अंदर कमजोर है, शुक्र ग्रह पीड़ित है, तो आप फ्राइडे का व्रत रख सकते हैं। उससे शुक्र ग्रह मजबूत होता है, उसके अंदर शक्ति आती है। उसके बाद ये हम जानते ही हैं कि तीन तरह की राशि होती है, चर, स्थिर, द्विस्वभाव। ये स्थिर राशि है।
और वो भी हमें मालूम है कि अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल चार तरह की राशि होती है, तो ये पृथ्वी राशि है। तो स्थिर राशि का मतलब ये है कि आदमी अपनी बात पे थोड़ा स्थिर रहता है, बातों को आत्मसात कम करता है, जो मतलब जो उसके मन में है वो थोड़ा करने की कोशिश करता है। पृथ्वी राशि का मतलब यह है कि उसके अंदर पेशेंस बहुत होती है अपने अंदर। तो ये तो हम जानते ही हैं कि बैल के अंदर, बैल अगर आप देखें तो बहुत पेशेंस होती है उसके अंदर, लेकिन वो करता रहता है अपनी मर्जी का, छेड़ो मत उसको, अपनी मर्जी का करता रहेगा, लेकिन पेशेंस बहुत होती है। आलसी जरूर होते हैं, जो बैल होता है वो आलसी जरूर होता है, लेकिन एक बार वो खड़ा अगर हो गया और काम पे लग गया तो पूरे परिवार का बोझ उठा देगा। ये उनमें खास बात होती है। तो आपने देखा होगा बैलों को काम करते हुए, खेतों में काम करते हुए भी देखा होगा, बैलों को वैसे भी काम करते हुए देखा होगा। तो बैल जो है एक बार अगर काम करने में लग गए तो उसके बाद तो पूरे परिवार का बोझ वो लोग उठा लेते हैं, लेकिन स्वभाव रूप से, स्वभावतः थोड़े आलसी होते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में उतार चढ़ाव आता है, लेकिन तरक्की भी बहुत होती है। उतार चढ़ाव इनके जीवन में रहता है, जिनका वृषभ लगन होता है उनके जीवन में उतार चढ़ाव आपको महसूस होगा, लेकिन उनकी तरक्की भी बहुत अच्छी होती है। दक्षिण दिशा है, इस राशि, जो राशि है ये दक्षिण दिशा को गवर्न करती है और स्थिर राशि बताती है, यानी कि सौम्य राशि है, स्थिर राशि। ऐसे लोग जो होते हैं, वृषभ राशि के लोग जो होते हैं थोड़ा सौम्य होते हैं, उनमें सौम्य सौम्यता के गुण होते हैं। पंद्रह मई से पंद्रह जून के बीच में जो जेठ का महीना होता है, तब सूर्य वृषभ राशि में होता है। ये एक ध्यान रखने वाली बात है। पंद्रह मई से पंद्रह जून के बीच में जब जेठ का महीना होता है तब सूर्य वृषभ राशि में आता है। वैश्य राशि है, ये मैंने आपको बताया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो वैश्य राशि है। व्यापारी वर्ग जितने भी हैं वो सब इसी से आते हैं। तो वैश्य वर्ग राशि होने से ऐसे इंसान थोड़े कैलकुलेटिव होते हैं, ऐसे इंसान सब कुछ नाप तोल के और सब कुछ परखने के बाद ही किसी से कुछ दोस्ती करते हैं या काम करते हैं, थोड़ा कैलकुलेटिव होते हैं, अपना फायदा भी देखते हैं, इनमें एक खास बात होती है। राशि गुण वाली राशि है, जैसे बताया था आपको सात्विक गुण, तामसिक गुण, राशि गुण, तो राशि गुण वाली राशि है तो राशि गुण तो बहुत अच्छा गुण होता है, ऐसे कोई बात नहीं है, थोड़ा लग्जरी पसंद करने वाला गुण होता है, लेकिन अच्छी राशि है। चतुष्पाद राशि है, ये मैंने आपको बताया था कि चतुष्पाद है क्योंकि चार पैर होते हैं इसके बैल के। तो चतुष्पाद को हमने ये पीछे बताया था कि ऐसे लोगों को सोसाइटी के अंदर मोल्ड करने में प्रॉब्लम होती है, सोसाइटी में वो रम नहीं पाते, सोसाइटी की बातों में वो जम नहीं पाते, उनको सामाजिक होने में परेशानी होती है। तो जो लोग चतुष्पाद राशियां होती हैं जिनकी, ऐसे लोगों को सामाजिक होने में थोड़ी परेशानी होती है। वो अपनी बात पे स्थिर रहते हैं, अपनी बात को कहना ही पसंद करते हैं, दूसरे की बात को सुनना कम पसंद करते हैं, लेकिन 95% वेल ऑफ होते हैं ऐसे लोग। ये इनके बारे में मशहूर है कि सामाजिक होने में परेशानी भले ही इनको होती हो, मोल्ड होने की टेंडेंसी इनकी बहुत कम होती हो, क्योंकि चतुष्पाद है, तो चतुष्पाद तो मोल्ड होने में और सामाजिक होने में थोड़ा टाइम लगाएगा लगाएगा बहुत कम टाइम, ज्यादा टाइम लगाएगा, तो लेकिन 95% ये लोग जो है बहुत ही वेल ऑफ पाए गए हैं, ये देखा गया है कुंडलियों को हिसाब से। इसी प्रकार इनके अंदर भी कुछ हायर स्ट्रेंथ होती है, लोअर स्ट्रेंथ होती है। जो वृषभ राशि वाले हैं, वृषभ लगन वाले लोग हैं, उनमें क्या हायर स्ट्रेंथ है और उनकी क्या लोअर स्ट्रेंथ है, वो जानना भी बहुत आवश्यक होता है। तो हायर स्ट्रेंथ है, बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, व्यवहारिक होते हैं, रिलायबल होते हैं, बहुत विश्वसनीय होते हैं, लोगों से मतलब उनके ऊपर विश्वास किया जा सकता है, बहुत ही काम एंड पेशेंट होते हैं, मतलब बहुत ही शांत और धैर्यवान होते हैं, लविंग होते हैं, प्यारे होते हैं, बहुत ज्यादा एम्बिशियस होते हैं, उनकी अपनी इच्छाएं होती हैं कुछ बनने की, अफेक्शनेट होते हैं, बहुत लविंग होते हैं, प्यारे होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं, आर्ट को पसंद करने वाले होते हैं। ऐसे लोग हमेशा आर्ट को पसंद करने वाले होंगे, ट्रस्टवर्दी होंगे, बड़े ही विश्वास पात्र होंगे। प्रेम इनके अंदर कूट कूट के भरा होता है। रिमार्केबल पावर ऑफ एंड्योरेंस, सहने की शक्ति बहुत जबरदस्त होती है इनमें, बहुत जबरदस्त शक्ति होती है सहने की, धीरज की जो है शक्ति उल्लेखनीय शक्ति होती है इन लोगों में। ये देखा भी होगा अपने बैल को कि बैल को आप लगाए रखते हैं खेतों में, बैल को आप लगाए रखते हैं कोल्हू में, उसके बावजूद भी बेचारा वो चलता रहता है, काम करता रहता है। तो ऐसे वृषभ राशि वाले या वृषभ लगन वाले जातकों के में धीरज की उल्लेखनीय शक्ति होती है। विवेकपूर्ण होते हैं, क्रोध आता है लेकिन लंबे समय तक यह क्रोध को अपने पास नहीं रखते। फॉर गिविंग होते हैं, माफ करने वाले होते हैं। ठीक है, शुरू में जब गुस्सा दिला दोगे गुस्सा तो आएगा, लेकिन फिर फॉर गिविंग होते हैं, माफ कर देते हैं। एंगर ज्यादा टाइम तक नहीं रिटेन करते, does not retain anger long time, मतलब ज्यादा देर तक अपना क्रोध को रिटेन करके नहीं रखते हैं। थोड़ा कंजर्वेटिव आउटलुक होता है इन लोगों का, रूढ़िवादी दृष्टिकोण होता है जरा इनका, बहुत ज्यादा मॉडर्न नहीं होते जिसे कहना चाहिए आपके हिसाब से। थॉरो होते हैं, किसी भी चीज को समझने के लिए पूरा पूरा स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, जेंटल होते हैं, समझदार होते हैं और कुकिंग के बड़े शौकीन होते हैं, खाने के बहुत शौकीन होते हैं, खाना पकाने के, बेसिकली खाना खाने के नहीं, खाना पकाने के बहुत शौकीन होते हैं, कुकिंग के बहुत शौकीन होते हैं। ये इनकी हायर स्ट्रेंथ कहलाती है। लोअर स्ट्रेंथ भी है ऐसे ही इनकी, लोअर स्ट्रेंथ को भी आप गलत स्ट्रेंथ मत समझिए, लेकिन कुछ हायर हैं तो कुछ लोअर भी हैं। लेजी हैं, जैसे पहले बताया था कि थोड़े आलसी प्रवृत्ति के होते हैं, पॉजेसिव हैं, मतलब अपने अधिकार में चीज रखना चाहते हैं, बहुत मॉडर्नाइज नहीं है, चूंकि रूढ़िवादी प्रवृत्ति है इनकी, तो जैसे दृष्टिकोण बताया है इनका पीछे हम लोगों ने, तो उस केस में चीजों को अपने अधिकार में रखना चाहते हैं, बहुत पॉजेसिव होते हैं। स्टबॉर्न, स्टबॉर्न मीन्स ढीठ होते हैं, थोड़े हठी होते हैं।
अभिमानी थोड़े रहते हैं, इनमें अभिमान थोड़ा ज्यादा होता है, ये ध्यान रखने वाली बात होती है। स्वार्थी और प्रतिशोधी भी ये कई बार हो जाते हैं, थोड़ा सेल्फिश, सेल्फ इंटरेस्ट भी इनमें आ जाता है, और अगर इनको छेड़े कोई आदमी तो ये पीछे पड़ जाते हैं, फिर उसके फिर छोड़ते नहीं आसानी से, तो प्रतिशोधी भी हो जाते हैं। कार्रवाई करने में थोड़े धीमे होते हैं, लेकिन एक बार कार्रवाई करनी शुरू कर दी तो उसके बाद बहुत फास्ट होते हैं। भौतिकवादी होते हैं, ज्यादा संवेदनशील नहीं होते, ये थोड़ा ध्यान रखिए कि बहुत ज्यादा इमोशनल वगैरह वो नहीं होंगे, ज्यादा संवेदनशील नहीं होंगे, ठीक होते हैं, अपना नॉर्मल होते हैं। इसके बारे में एक श्लोक शास्त्रों में दिया गया है सारावली में, उसमें कहते हैं कि वृष लग्ने भवेज जातो गुरु भक्त प्रियम वदा, वृष लग्ने भवेज जातो गुरु भक्त प्रियम वदा, गुणीकृति धनी लुब्ध शूर सर्व जन प्रिया। क्या कहते हैं ये? ये कहते हैं कि ये बड़ों के सम्मान करने वाले होते हैं, गुरु भक्त होते हैं। प्रियम वदा मीन्स कि प्रिय बोलने वाले होते हैं। वृष लगन में उत्पन्न जातक जितने भी हैं वो गुरु भक्त होते हैं, प्रिय बोलने वाले होते हैं, गुणी होते हैं, कृति धनी, धनी होते हैं, लुब्ध शूर सर्वजन प्रिय, शूरवीर होते हैं और सब लोग द्वारा, सब लोग द्वारा पसंद करने वाले होते हैं। ये इनके बारे में बोला गया है कि ऐसे जातकों को जो वृष लगन के होते हैं वो गुरु भक्त भी बहुत होते हैं, प्रिय बोलने वाले होते हैं, गुणी होते हैं, धनी रहते ही हैं, जैसे पीछे बताया भी आपको, और सब लोगों में प्रिय रहते हैं, बहुत जल्दी प्रिय हो जाते हैं, बहुत जल्दी घुल मिल, घुल मिल जाते हैं लोगों में, और ये इनकी एक क्वालिटी होती है, सर्वजन प्रिय ये कहलाते हैं। तो ये था वृषभ लगन का। अगली बार की वीडियो में हम आपको मिथुन लगन के बारे में बताएंगे। तो वृषभ लगन के जातकों के क्या पॉजिटिव पॉइंट्स और क्या नेगेटिव पॉइंट्स और क्या मतलब हायर स्ट्रेंथ और क्या लोअर स्ट्रेंथ है, वो मैंने आपको बताई। इस, अगर आपको अच्छा लगा हो तो काइंडली शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग भी बहुत जल्दी astrology का क्लास चलाने वाले हैं, जो लोग जो इंटरेस्ट ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हों वो संपर्क कर सकते हैं। और कुंडली प्रैक्टिस भी हम लोग हर संडे करते हैं, जो ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हो संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण, नमस्कार।